हालो इस्ट्रेंट्स, वेलकम को साइबर रूलर, आज हमारा MS-DOS का सेक्रिंड टॉपिक है, तो स्टार्ट करते हैं MS-DOS, वही सेम चीज रन पे जाना है, आपको CMD लिखना है, आपका योपण हो जाएगा, आज हम इसकी कुछ नॉर्मन, बेसिक कंसेट्स के बारे में बात कर हो लेते, बेसिक कंसेट्स में, जैसे की अप यहां पे अगर आपको इसका Default Color चेन्ज करना हो, तो कैसे करेंगे, आपको सब से पहले, यहां पे उपर राइट क्लिक करना है, राइट क्लिक करने के बाद'd, आपको यहां पे Property पे जाना है, पर आपको यहां पे दे democratic पर पर सबसे पहले देख लेते हैं 39 या 24 या 20 इतना रखना आपको यहां पर इफेक्ट दिखाए दे रहा होगा मुझे इतना रखना है तो ठीक है और ले आउट कैसा हो मतलब इसकी वीड़ कितनी हो हाइट कितनी हो विंड़ो का साइज पोजिशन वो चीज़ें आप यहां से सेट क अब हमावी नौर्मल आते है तो सबसे पहले यह हमारा magnify start हो चुग है तो मैंने पिछली वीडियो में basic command बदाए थी इस वीडियो में हम कुछ और commands के बारे में जानेंगे जैसे कि सबसे पहले हम अगर मालो कि इसी commands के बारे मुझे help चाहिए तो सबसे पहले commands को कैसे use करना है या क्या है just like मैं आपको एक command दिखाता हूँ मुझे md command के बारे में जाना है md command लिखा और यहां पे slash लगा है और question mark लगा है और enter कर दिया यह आपको md command के बारे में बताएगा md या mkdir यह क्या काम create करते हैं creates a directory और यहां पे आपको सारी चीज़ें दिखा रहा है mkdir, abcd अगर आपको एक बारे में काफी सारे folder create करने हैं तो जैसे chdir, mkdir, chavdir तो आप यहां से ऐसे use कर सकते हैं अगर मनलो मुझे command का नाम नहीं बताएगा directly मुझे commands देखनी है help के तो आप यहां पे help लिखके enter mark रहते हैं तापको यहां पे सारी command दिखाई दे जाएगी सबसे पहले आप देखें यहां पे memic है, xcopy है, wall है, verify है, version है, type है, time है, title है, tree है, shot है, shutdown है, robbery है run है, print है, pause है, more है बहुत सारी commands आपको यहां पे मिल जाएगी तो हम सबसे पहले कुछ basic command की बारे में बात करते हैं, just like, अभी आप देखें अगर अभी आप देख रहे हैं तो आप, जो हमारे cmd का window है, यह भी छोटा है, अगर मुझे इसे बड़ा करना है तो कैसे करेंगे, command होती है, mode, mode लिखके आपको यहां पे लिखना है 180 और आपको enter कर देना, 1 minute, mode mode 180 मेरा साथ फुल स्क्रीन है, पहले से इसलिए, अच्छा मेरा यहां से फुल स्क्रीन अटमाटिकली हो जाता है, इसलिए, आप अगर mode 180 लिखेंगे आपको पुरी विंड़ो पे फुल स्क्रीन आजाता है, यह दिखेंगे, मेरा पहले से फुल स्क्रीन हो रहा है, इसलिए नहीं आ रहा था और दूसरी command mode होगे, एक तो बड़ा करने के लिए, और just like हम कुछ command देखते हैं सबसे पहले हम भी help करके दिखते हैं कौनको जी command हमें यूज करने हैं, जैसे मुझे किसी folder का नाम चेंज करना है, तो हम सबसे पहले अपने चले जाते हैं वहीं पर directory में, तो cd space dot backslash लगा है, enter, sorry, cd space backslash enter, तो मैं c drive में आ गया, अब यहां पर c drive में आने के बाद में cd users के अंदर जाता हूँ, users के अंदर जाने के बाद मैं यहां पर जाता हूँ, desktop नहीं fiberking के अंदर आ गया, c drive के अंदर, users के अंदर, user के agreedर, अब मुझे यहां पर desktop पे जा रहे है, cd deskoses works, wow p desktop और एंटर किया अब हम यहां पे desktop पे आ गया है आभ यहां पे देख रहे हो के desktop जबसे पर हम clear कर ले थे yaar cms clear कर लिए अब आ तौब ही हम desktop पे है अब हम सबसे तहले यहां पे dirach tussen चेख करते हैं कौना हूश directory हम देखते हैं यहां पे directory लाजा वाली जो हम्ने वनाई थी पहरे वीडियो वनी है तो हमने यहाँ पर लिखा राजा नइं ले मैं क्या do नइ राजा के अंदर सब से पर हम राजा के दर चले जाते हैं है सीडी और राजाएं 한द किया कैम नीचे अब गांट्र कर दिया तो यह आपए देखिए थे हैं हमारा चेंज हुआ या नइ वा देखेंगे हमारा यहा पर चेंज हो चुक़र एक तो आपको आज की कमांड पर देखेंगे की अपना विंडो का साइज कैसे बढ़ाते हैं और दूसी चीज जो है रीनेम कैसे करते हैं और डिलिट करना का कमांड हो चुकी है हमारी पहली वीडियो में और अब इसमें रह गई अगर आपको ऐसे न डिरेक्ली कमांड सियाद नहीं आती कि कौन सी करवानी है कौन सी नहीं करवानी मैं राजा के अंदर दीपक बना है और दीपक के ंंदर c d d w d a के दीपक के अंदर मैं जाता हूँ और यहां पर लिए देता हूँ है गए और नीचे आते हैं देखते हैं दीपक के अंदर पाउच गए हाँ दीपक के अंदर आ गए c रिस्ट है m d create किया a b a b c d और सारी backslash है दे एक मिनिट m m d question mark लगाया और हमें create करनी है a b c sorry backslash लगता है हमने गलती कर दीए यहां पर हम लगाते हैं backslash इसके अंदर हमें create करना है न तो यह मैंने enter कर दिया d ir से अब हम चेक करते हैं तो अभी हम कहां पर हैं दीपक के अंदर अब हम चेक कर लेते हैं कौन कौन से इसके अंदर directory बनी हुई है मैं तो कोई directory नहीं दिखा जा रहा है तो कोई नहीं mkdir राज के नाम से राज के नाम से बना लेते हैं अगें फिर mkdir dwe p के नाम से बना लेते हैं अब दीपक करते हैं तो आप देखेंगे यहां पर दो फोल्डर बन रहें अब हम बैक चले जाते हैं cd db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db.db डल्ट्री काम नहीं कर रहे एक मिनट डल्टी र्वली अब हम करके लिखते हैं तो operational program batch file command side नहीं work कर रहे होगी इसे क्या होता है दोस्त जितने भी हमारे folders होते है folder के अदर folder folder के अदर folder या files होते हैं यह सब को जो एक ही बार में delete कर देता है यह हो गई एक command होती है हमारी exit अगर माल लो हमें यहां पे इसे close करना होता है एक minute है अगर हमें इसे close करना होता है तो हमने command लिखते है exit clear कर दिया और यह automatic जो हमारा close हो जाता है again हमें open करना है cmd cmd से हमने open कर लिया और जैसे किसी ड्राइब को आपको format करना है तो format for me इस फॉर्मेट लिखेंगी आप एंटर मारेंगे format आपको इंशिंशिन दिखा जेता है आप आपको format कैसे करना है क्योंकि में पास अभी कोई ड्राइब ऐसी नहीं है जो मैं format कर जातूं आपको लिखना है format, volume का नाम लिखना है, volume का नाम और यह वहाँ पर आपको मतलब जैसे format, मैं आपको एक जांपल दिबताएता हूँ, format आपको लिखना है, लिखने के बाद जैसे f drive format करना है, column लगाना और enter कर देना, यह आपके drive क्या हो जाएगी, पुरी पुरी format हो जाएगी, और CLS आपको पता ही है, क्या होता है, CLS पुरी स्क्रीन क्लियर कर देता है, यह थी आपकी हमारी का ओर कमांड है, जैसे मैं आपको अभी ट्री का बता देता हूँ, जैसे माल लो मैं यहाँ पे, cd और backslash, मैं यहाँ पे चला जाता हूँ, पे, cd windows के अंदर, फिर cd system 32 के अंदर, अब मैं यहाँ पे एक कमांड लगाता हूँ, tree, आपना इसे फोड़ ध्यान से देखिएगा, तो यह just like कैसे, मैंने enter मारा, यह सारी चीज़ें आपको बताता है, किस फोल्डर के अंदर क्या है, क्या फाइल है, क्या क्या फाइल बनी हुई है, यह सारी कमांड आपको दिखाता है, और एक कमांड होती है, e-c-h-o, echo, यह क्या काम करता है, echo message प्रिंट करवाने के लिए, e-c-h-o, high, तो एक कमांड इसका लिखा हुआ आगया, high, यह होता है, message के लिए मैं थोड़ा जोग करके लिखाएता हूँ, जैसे मैंने आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, मैंने echo लिखा तो echo zone हो गया, और echo high लिखा तो echo, high गया, इसने message मुझे reply भी high में ही दिया, अब मैंने दुगास लिखा, e-c-h-o, echo, mental, m-e-n-t-e, l, तो आगे mental लिखा आगया, और format का भी आपको पता चल गया, versions मैंने बता दिये, और एक command होती है, c-h-k-d-s-k, c-h-k-d-s-k, enter आप करेंगे, तो यह access denied बता रहा है, मतलब अभी मेरे पास इसकी permission नहीं है, कि मैं command चला सकूँ, यह क्या काम करता है, अगर आपको किसी drive के bad sector देखने हुए होते हैं, तो आप bad sector से, c-h-k-d-s-k से, आप check कर सकते हैं कि आपके drive में bad sector तो नहीं है, और यह होता है किसी volume का जो हो check करना, version check करना, तो serial number होगरे check करना तो आप कैसे check करेंगे, और, और add trip के बारे में मैंने बताई दिया, just like अगर आपको कोई vio create करनी हो, add trip के बारे में आपको और भी बताईता हूँ, जैसे अब हम चले जाते हैं, c-d, backslash, ok, c-d, kakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakakak हुआ है दीपक नम को फोल्डर अब दिपक नम के फोलडर प्र हमें एक्ट्रिव लगाना है मायना आपको पहले बंदा है लेकिन थोड़ा से एक चीज चेंज करता हूँ मैय इजलिके और यहां पर लगाना है एटर i b a a t aged p investigators ask h plus s dwt a k दीपक पे लगाना है और मतलब read only h मतलब hide और s मतलब system की file enter किया ये बन गई dir से हम चेक करते है तो हमारे पास कोई नहीं है अब अगर हमें इसे चेक करना है dir तो इसे लगाया है as system की file शो करेगा दीपक क्या है system की file अगर मुझे hidden file चेक करने ah लगाया hidden file ये है और read only तो read only के लिए साहँ AR होता है read only के लिए AR होता है आपको यहां से खली AR read only file शो होगी और आरे राजा मैंने अगे लिखा आरे सॉरी dir लिखके दिखते हैं तो हमें यहां पे कोई file नहीं दिखाए देरी है बट अगर आप किसी को यह नहीं पता यह कैसे हम use करते हैं तो ओ आपकी file से फोल्डर कभी नहीं देख पाएगा तो just like यहां पर राजा के अंदर से दीपक नाम का आपको कोई folder नहीं दिखाए देगा आपकी view में आपको change करके दिखाए तो hidden items मुझे show करें बट आपकी file नहीं show कर रही है अब अगर आपको इसे दुबारा से या game unhide करना है तो आपको यहां पे पूरे पे minus की sign देने होंगे आप minus की sign लगा दे अब आपकी file dir आप command डलेंगे आपके show करेंगे अब इसमें जो है कुछ networking की commands होती है तो networking की map आपको एक और बताब जैसे user मुझे check करना है तो user कैसे check करेंगे तो आप यहां पे लिखें net user enter मालेंगे आपको यहां पे user दिखा देगा कौन-कौन से user है administrator है cyberking और guest का user यह है अभी यह आपका disable है एक और चीज net user के अंदर अगर आपको password reset करना हो तो कैसे करेंगे तो मैं आपको बताएता हूँ net space user space cyver cyber space k ingking और आपको यहां पे star का sign लगाना पड़ता है sorry यह मेरा space वाला है तो इसलिए बहुती rarely लेता है अब आपको यहां पे एक चीज दिखेंगे आपको यहां पे पूरा दिखा रहा हूँ user name password reset करना है तो उसके लिए star का sign लिए होता है option आपको यहां पे देना है domain अगर आपको देना हो user name password star add करना हो तो आपको यहां पे आप दे भी सकते हैं और एक और चीज होती है नेट व्यू नेट व्यू देखते हैं हम अब करती है नहीं प्रसेसिंग तो कर रहा है कोई नहीं हम इसे cancel कर देते हैं नहीं चल रहा cancel करने के लिए control प्लस c दवाना पड़ता है cancel हो जाता है अब हम जिसे shutdown करना shutdown d-o-w-n आप लिखेंगे तो आप यहां से shutdown कर सकते हैं बट मैं आपको करके नहीं लिखा रहा है क्योंकि shutdown कर दो फिर फाया ही क्या हो मैं आपको help लेके लिखा रहा हूँ कैसे करते हैं आपको परस हो जाएगा मैंने shutdown डाला आप यहां पर देखेंगे shutdown यह तो नीचे आगए हम जादा ही shutdown आपको लिखना है shutdown के बाद i किसलिए होता है यह किसलिए होता है यह सारे इस आइकन्स आपको दे रहते हैं आपको यहां पर नीचे समझा रखा होगा जिस्ट लाइक एस किसलिए होता है slash में shutdown the computer computer को shutdown करने के लिए shutdown the computer on the next boot next boot पे computer कब shutdown हो जाए यह उसके लिए है और L log off के लिए होता है I जो है graphical user interface के लिए होता है और यह help के लिए होता है और reboot करने के लिए fully shutdown restart the computer after the system is rebooted restart my registered application यह उसके लिए होता है और A जो है about system shutdown के लिए होता है 10 of the local computer time out और warning यह warning के लिए देने के लिए होता है और अच्छा अग्रेनेशन में जाने के लिए और एक चीज़ होती है comment के लिए comment अगर आप कुछ message restart कर रहे है shutdown कर रहे है कोई आपको comment देने ता आप यहाँ पर comment भी दे सकते है just like मापको एक example देता हूँ shut shutdown हाँ हाँ हाइफल में एस लगाया और नहीं सॉरी एस लगाया इस दिया टी लगाया और टी के बाद अगर मैं 00 यहाँ पर लिख देता हूँ तो जीरो सेक्ट में यह क्या है shut shutdown बंद हो जाएगा और मालो मैंने 120 जाल दिया तो यह 120 सेक्ट में बंद हो जाएगा और मैंने यहाँ पर अगर c लिखा और c लिखने के पाद मैंने यहाँ पर double quarts में एक message लिख दिया system not working system not working आपने अगर इतना लिखा तो यब यह क्या करेगा system आपका shutdown हो जाएगा कितने minute कितने second में 120 second में shutdown होगा और comment क्या है system not working system work नहीं कर रहे इतले क्या है आपका computer shutdown हो गया तो यह ऐसे shutdown के लिए होता है ऐसे reboot के लिए होता है आप यहाँ पर R लगा सकते हैं ऐसकी जगा तो आपका system क्या है reboot होदाता है यह था मतलब remotely shutdown करने के लिए आप एक और चीज़ आप जो command यहाँ पर use करते हैं वही command आप जो है run पर भी use कर सकते हैं आपको अब इतना तो प commands आपके work ना करें समझ में ना एक कैसे use करना है तो simply कोई भी command लिए जैसे dir मैंने लिए मुझे इससे related help चाहिए मैंने slash लगा कोक्शन माक लगा जिए और enter करें दिया आपके पास अब इससे related पूरी की पूरी help आ जाएगी जैसे मैं यूज़ करते हैं हम Linux में वैसे यह यह करते हैं जैसे r के लिए read only और s के लिए use करते हैं जैसे मैंने आपको बताया था आपको समझ में आई किया होगा तो अब हम ms2 की जो वीडियो है हम यही पर इसे complete करते हैं दो ही पार्ट की वीडियो थी और जो इसका third part होगा third part में आपको सिर्फ networking की commands बताए जाएंगे networking क commands को हम कैसे इसको जो है इसके अंदर use करते हैं जैसे पिंग हो गई network की connectivity हो गई यह सारी commands हम इसके अंदर कैसे use करते हैं यह चीज़ें आपको बताए जाएंगे और जैसे DNS को flush करना हो मतलब DNS को पूरा की तरह flush कर देना है जैसे मतलब automatic reset कर देना हो कैसे use होते हैं और IP address कैसे निकालते हैं Mac address कैसे करते हैं और जैसे scan हो गारा कैसे करते हैं अगर किसी DNS को renew करना है तो कैसे गम करेंगे यह सारी commands जो आपकी बताए जाएंगे जो अगले में जो पार्ट इसका 3 होगा तो इस वीडियो को हम यहीं पर समाप्त करते हैं अगर आपको यह वीडियो अच्छ कर सकते हैं तो थांक यू फोर वाचिंग इस वीडियो